Hello Everyone, Namaskar हमारे YouTube चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो, नया साल शुरू हो चुका है मेरे सबी सब्सक्राइबर और व्यूवर्स को नय साल की हार्दिशुप कमने दोस्तो, पिछले कुछ वर्षों से New Year Resolution लेने का Trend बढ़ता जा रहा है नय वर्ष की शुरुवात के साथ लोग अपने जीवन में भी नई और अच्छी आदतों की पहल करते हैं अगर आप भी New Year Resolution लेकर वर्ष 2022 को अपने लिए खास और बहतरीन बनाना चाहते हैं तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ Best New Year Resolution आइडियाज शेयर करूँगी उमीद है आपको ये आइडियाज बसंद आएंगे तो वीडियो शुरूर करने से पहले आपसे एक खास बात दोस्तो, अगर आप इस चैनल पर नए आई हैं और पहली बार आई हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बैल आइकन बटन प्रेस कर दीजे ताकि आने वाली वीडियो देख सकेंगे आप सबसे पहले और जिनोंने इस चैनल सब्सक्राइब कर दिया है यानि कि अपना प्यार इस चैनल को दिया है उनका दिल से आभार बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तो इसी तरह इस चैनल के साथ जुड़े रहेगा ये आपका अपना चैनल है और अपना प्यार हमें देते रहेगा और वीडियो को अंत तक जरूर देखीगा ताकि कोई भी जानकारी छूट न जाए क्योंकि दोस्तो आदी दोरी जानकारी से पूरा लाब नहीं मिलता है इसलिए हमारे साथ अंतितर बने रहेगा तो है ये शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं न्यू यर रेजिलियोशन के बेस्ट आइडियाज की नमबर एक अपनी सहित का अपनी हैल्थ का ख्याल रखिए दोस्तो वर्ष 2020 और 2021 किस ने हर विक्ति को यही सिखा दिया कि हैल्थ से बढ़कर स्वास्तिय से बढ़कर कुछ भी नहीं है वर्ष 2022 की शुरुआत में ये संकल्प लीजिए कि नए साल के साथ हम सब आप अपने परिवार के साथ और अपनी स्वास्तिय का ध्यान रखेंगे नव वर्ष के साथ अपना डाइट मेंटेन करें और अपने रूटीन में वाक, योग, प्राणायाम और अक्सरसाइज जरूर शामिल कीजिए नमबर दो, किताबों को बनाए अपना दोस्त, सच्चा दोस्त बनाए दोस्तों ऐसा कहा जाता है कि किताबें इनसान की सबसे अच्छी दोस्त होती हैं और ये सच भी है, किताबें हर व्यक्ति को हर पल गाइड करती है और एक गुरू की तरह मार्क दर्शन परदान करती है वर्ष 2022 में आप ये निश्चे करें ये प्रणी लें कि इस वर्ष आप किताबों को समय देंगे और अच्छे विचार ग्रहन करेंगे नमबर तीन परसनल्टी ग्रूमिंग पर दे ध्यान दोस्तों अगर आप अपनी परसनल्टी ग्रूम करना चाहते हैं तो न्यू येर रेजिलेशन के बहाने इस बात पर जरूर ध्यान दीजिए वर्ष 2022 में आप अपने परसनल्टी को आकरशक और अच्छी बनाने के लिए सही कदम उठाएंगे अगर आप अपना वजन घटाना चाहते हैं या कोई नई जीद सीखना चाहते हैं तो खुद से ये वादा जरूर करें दोस्तों अगर आपके रिष्टे आपके प्रिये जनों के साथ ठीक नहीं है तो वर्ष 2022 में इन्हें बहतर बनाने का रेजिलेशन ले अगर रिलेशनशिप को ले करके पिछले वर्ष की कुछ बूरी और कड़वी यादे हैं तो उन्हें भूल कर नई वर्ष के साथ अपने रिष्टे में भी नया पन लाए दोस्तों वर्ष 2021 में अगर आपने अननैसेसरी खर्चे किये हैं बेमतलब कि खर्चे किये हैं तो वर्ष 2022 आपको संभलने का एक और मौका दे रहा है नई वर्ष के साथ खुद से ये वादा कीजिए कि आप इस साल अपने खर्चे का धियान रखेंगे और सेविंग करेंगे बचट करेंगे वर्ष 2021 में अगर आपने कपड़ों और ओनलाइन फूड और करने पर ज़्यादा खर्चा किया है तो 2022 में बचट करने का संकल्प जरूर कीजिए आये बात करते हैं न्यू यर रेजलियोशन के विचार दोस्तो कुछ नया करने के लिए द्रड संकल्प होना अवश्यक है मनुश्य में शक्ति की कमी नहीं होती संकल्प की कमी होती है किसी कार्य का असंभव या संभव होना व्यक्ति के द्रड संकल्प पर निर्भर करता है सफलता से खुशी नहीं मिलती है बलकि खुश रहने के लिए सफलता मिलती है हर परिश्चिती में खुश रहने का द्रड संकल्प भी हम सब को सफल बनाएगा परिश्रम और योगिता से लक्षे को प्राप्ट किया जा सकता है परंतो लक्षे बड़ा प्राप्ट करने के लिए आपको द्रड संकल्पी होना चाहिए एक इच्छा से कुछ नहीं बदलता, एक निर्ने से थोड़ा कुछ बदलता है और एक द्रड संकल्प सब कुछ बदल देता है इसलिए वर्ष दोहचारी किसकी सबी बूरी आदतों को छोड़कर वर्ष दोहचार बाइस के साथ नई शुरुवात कीजिए गुलो की शाक से खुश्बो चुरा के लाया है गगन के पाउं से घुंगरो चुरा के लाया है थिरकते कदमों से आ गया है नया साल जो हमारे लिए खुशियां चुरा के लाया है हैपी न्यू येर थैंक्स फॉर वाचिंग लाइक, शेर अड़ सब्सक्राइब मैं चैनल जै श्रीहरी, हर हर महादेव हैपी न्यू येर